नियाईक जाज इस पूरे प्रकरण की हाई कोट के वरिष्ट रिटाइट जज के द्वारा द्राई जाएगी और जो भी मृतक हैं उनको 45 लाग रुपे का प्रतिवेक्ति मुआउजा सरकार के द्वारा दिया जाएगा और खायलों को 10 लाग रुपे का आनुदाद शाशक के द्वारा दिया जाएगा इसके अत्रिक जो भी आदमे मृतक हैं उनके घर के एक व्यक्ति को उसके योगता का अनुसार सौकरी दी जाएगी यही मुख्य मुद्दे हैं और इसके अलावा यह भी आश्वासन दिया गया है जो भी व्यक्ति की कमिटी से समय समय पे यहां के अधिकारियों से टच में रहेंगे जो कि कोई भी बिंदू अगर विवेचना के दौराद चुटेगा उसको बताते जाएंगे समय समय पे गिरफ़ारी मैंने आपको बताया कि दिया मानुसार कड़ी से कड़ी कारवाई कली शासल के सिर सस्तर से यह बता दिया गया था कि कोई भी अपरादी भक्षा नहीं जाएगा कोई भी दोसी वक्ति भक्षा नहीं जाएगा गिरफ़तारी बहुत जल्द की जाएगी वाभी हम लोग इसके बाद से जो डेट बड़ी है उसको जो कानूनी परक्रिया है उसके पहत पंचरामा भरते हुए उसमाटम और उसकी जो अपनी धार्मिक्रीती रिवाज के हिसाब से उसका अंकेश्टी उसकी की जाएगी अरे चीज़ने पहले शाशन यहां जिला पर शाशन के द्वारा फूर्ड में लिया जा चुका था कि एक सचवालिस के अंतरगत कोई भी दानितिक व्यक्ति को यहां आने की जाज़त नहीं है केवल जो किसान संगठन के लोग है वो यहां आये हैं और उनके द्वारा बंत के साथ बैठ के सर्व समयति से उनके High Powered Committee के द्वारा जो डिमांड की गई थी उसको शाशन द्वारा माना गी आगे भी लागू रहेगा यह आगे भी लागू रहेगा किसी क दोरा लिया जाता है